आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे हमें बोला गया है कि list two main conditions for forming hydrogen bond. हमें hydrogen bond के लिए यहाँ पे दो कंडीशंस लिखनी है। तो देखो, hydrogen bonding बनाने के लिए आपकी जो दो कंडीशन होनी चाहिए वो ये, एक तो जो हमारा एटम बॉन्डेड है हाइड्रोजन से, जो हमारा एटम है, जो एटम हमारा किससे, हाइड्रोजन से बॉन्डेड है, उसकी क्या होनी चाहिए, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। उसकी क्या होनी चाहिए, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ठीक है, जैसे कि आपके इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कौन से होते हैं, fluorine, high electronegative atom fluorine, oxygen, nitrogen. तो ये तीनों जब हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं hydrogen bonding. जैसे कि आपका एन एच, ओ एच एंड हमारा एफ एच। ठीक है, तो एक तो आपका ये हो गया कि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एंड अगर मैं सेकेंडली यहाँ पे बात करूँ तो सेकंड क्या होता है कि स्मॉलर साइज, जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है उसका स्मॉल साइज होना चाहिए। तो यहाँ पे हम लिख देंगे smaller size of electronegative atom. अब इससे क्या होता है, स्मॉल साइज क्यों होना चाहिए, देखो जितना स्मॉल साइज होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, अट्रैक्शन होगा बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन पेयर का। ठीक है, जैसे कि आपका देखो, अगर मैं बात कर रही हूँ, जैसे यहाँ पे मेरा नाइट्रोजन है एंड सपोज मेरा हाइड्रोजन है, तो अब इस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का साइज आपका जितना छोटा होगा, इसका साइज क्या होता है, यहाँ पे अभी मैंने नाइट्रोजन कंसिडर कर लिया है, जितना कम होगा उतना ही ये क्या करेगा, जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है उनको अपनी तरफ क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होगी, पोलैरिटी जनरेट होगी हाइड्रोजन और इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम में, और हमारा स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग होगा। हमारा क्या होगा, उतना ही स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग होगा। ठीक है, तो हमारे जो यहाँ पे दो मेन कंडीशंस है वो एक तो ये कि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होनी चाहिए और दूसरा जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है उसका साइज छोटा होना चाहिए। साइज छोटा होने से क्या होता है, आपका अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, अट्रैक्शन ज़्यादा होगा तो आपकी बॉन्ड पोलैरिटी ज़्यादा होगी, आपकी क्या होगी, बॉन्ड पोलैरिटी भी आपकी यहाँ पे ज़्यादा होगी। ठीक है, इस जैसे कि आपका एग्जाम्पल अमोनिया, वो hydrogen bonding शो करता है। जैसे कि अगर मैं एग्जाम्पल लूँ किसका, अमोनिया का, तो अमोनिया में क्या होती है, hydrogen bonding, क्योंकि नाइट्रोजन है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, और इस तरीके से। बट अगर वहीं पे मैं एग्जाम्पल किसका लूँ, एच सी एल का, तो इसमें हमारा hydrogen bonding नहीं होती क्योंकि हमारा हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम नहीं है, क्लोरीन जो है वो उतना भी ज़्यादा आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम नहीं है। ठीक है, तो इसी वजह से यहाँ पे आपकी hydrogen bonding नहीं होती है। Okay guys, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।